Hi everyone, my name is Shivani and welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम जनरल नॉलेज के कुछ क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। जिन District के बारे में हम पिछले वीडियोस में पढ़ चुके हैं उन्हीं District से रिलेटेड इनमें क्वेश्चंस लिए गए हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपको कितने अच्छे से समझ आया है और कितना आपको याद है। अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शंस में वीडियो के लिंक दिए गए हैं, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, Himachal Pradesh के Hamirpur जिले का गठन कब हुआ? तो किसी को याद है कि Hamirpur जिले का गठन कब हुआ था? वीडियो को जरा पॉज कीजिए और सोचिए। चलिए मैं बता देती हूँ। Hamirpur जिले का गठन 1 सितंबर 1972 में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन is, Katoch वंश का संबंध किससे था? मैंने आपको बताया था कि Hamirpur का इतिहास कटोच वंश के साथ जुड़ा हुआ है, जिनका प्राचीन काल में रावी और सतलुज नदियों के बीच के क्षेत्र पर शासन था। तो कटोच वंश का संबंध किससे था? Hamirpur से। नेक्स्ट क्वेश्चन is, Hamirpur की स्थापना किसने की थी? तो Hamirpur की स्थापना हमीर चंद ने की थी। आपको एकदम से आंसर नहीं देखना है, पहले आपको ध्यान से क्वेश्चन सुनना है और पढ़ना है, फिर वीडियो पॉज करके आंसर खुद सोचना है। उसके बाद फिर आप वीडियो चलाइए और आंसर चेक कीजिए, क्योंकि ये वीडियो आपके रिवीजन के लिए बनाया गया है। तो आगे बढ़ते हैं। Himachal Pradesh के Mandi जिले का गठन कब हुआ? 15 अप्रैल 1948 में। नेक्स्ट, सुंदरनगर का प्राचीन नाम क्या था? तो सुंदरनगर का प्राचीन नाम बनेर था। नेक्स्ट, 1820 ईस्वी में सुकेत आने वाले यूरोपीय कौन थे? तो जो सुकेत आए थे यूरोपीय, वो थे William Moorcroft. Next is, Mandi शहर के दमदमा महल का निर्माण किसने करवाया था? Mandi शहर के दमदमा महल का निर्माण किसने करवाया था? तो सूरज सेन ने दमदमा महल का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट is, Suket रियासत की स्थापना किसने की थी? तो Mandi जिला जो है वो सुकेत और Mandi रियासतों से मिलकर बना है। सुकेत रियासत की स्थापना पहले हुई है। सुकेत रियासत की स्थापना 765 ईस्वी में वीर सेन ने की। नेक्स्ट is, Himachal Pradesh के Bilaspur जिले का गठन कब हुआ? याद है किसी को कब हुआ है Bilaspur जिले का गठन?
तो Bilaspur जिले का गठन 1 जुलाई उन्नीस सौ चौवन में हुआ है। नेक्स्ट is 1809 से 1846 ईस्वी तक Hamirpur किसके अधीन था? तो जो Hamirpur है वो 1809 से 1846 ईस्वी तक सिखों के अंडर था। नेक्स्ट is Hamirpur जिले का क्षेत्रफल कितना है? 1118 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट, Mandi रियासत का अंतिम राजा कौन था? Mandi जो है वो सुकेत और Mandi रियासतों से मिलकर बना है। जो Mandi रियासत के अंतिम राजा थे वो थे Jogendra Sen. Next question is, Bharat की स्वतंत्रता के समय Bilaspur रियासत का अंतिम राजा कौन था? तो Bilaspur रियासत के बहुत सारे राजा रहे हैं, लेकिन जो भारत की स्वतंत्रता के इसमें अंतिम राजा थे वे थे आनंद चंद। नेक्स्ट, Bilaspur रियासत पर किस वंश का शासन था? तो चंदेल राजपूत का था, क्योंकि आप जानते होने कि जो हरिहर थे वे बुंदेलखंड चंदेरी के चंदेल राजपूत थे। नेक्स्ट, Mandi के सुरखपुर दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? Mandi में एक सुरखपुर दुर्ग है जिसका निर्माण सोलह सौ पचानवे में हुआ था, जो सिद्ध सेन ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन is, Mandi के किस राजा को कांगड़ा के राजा संसार चंद ने 12 वर्षों तक नादौन में बंदी बनाए रखा था? तो वो थे ईश्वरी सेन। सतारह सौ बानवे में Mandi पर हमला किया था राजा संसार चंद ने, जिसके राजा, राजा ईश्वरी सेन थे जो 5 वर्ष के थे। ईश्वर सेन के भाई जालिम उनको भी बंदी बना लिया। नादौन में चौकी किला में 12 साल तक बंदी बनाकर रखा। गोरखों से लड़ाई होने के बाद उन्होंने इन लोगों को छुड़वाया था। नेक्स्ट, 1906 में Mandi के किस राजा ने दरबार हॉल बनवाया? तो वो बनवाया था भवानी सेन ने। नेक्स्ट, Bilaspur 9 अक्टूबर 1948 को क्या बना था? ग श्रेणी का राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन is, Bilaspur के किस राजा के शासनकाल को काला युग कहा जाता है? खड़कचंद। खड़कचंद के शासनकाल को Bilaspur रियासत के इतिहास में काला युग के नाम से जाना जाता है, जो 11 बरस की आयु में गद्दी पर बैठे थे। Bilaspur के किस राजा ने हंडू सीमा पर एक किले का निर्माण किया था? कल्याण चंद ने। कल्याण चंद ने हंडू रियासत की सीमा पर एक किले का निर्माण करवाया, जिसके कारण दोनों रियासतों के बीच युद्ध हुआ, जिसमें हंडूर के राजा की मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट is, जुग्गा आंदोलन किस जिले में हुआ?
तो Bilaspur में हुआ था। अमरचंद के शासनकाल में Bilaspur के गहड़वी में झुग्गा आंदोलन हुआ।